मैं अपने video manager पर आचुक हूँ, आपको यहाँ पर देख रहा हूँ मेरे video से, आपको बता दूँ कि अगर आप एक से ज्यादा ads को अपने video लगाना चाहते हैं, तो आपकी जो video पर 10 minutes से ज्यादा किया होनी चाहिए, अगर जो video 10 minutes से कम किये हैं, तो आप बिल्कुल भी ads नहीं how to live stream on YouTube, तो यह video 10 minutes से उपर किये हैं, तो इस पर edit पर click करके इसे edit कर लेते हैं, ताकि में इसमें एक से ज्यादा ads को place कर सकें, लगा सकें, तो इससे आपका जो revenue वो increase हो सकता है, तो आपको दिख रहा हुगा कि यहाँ पर आपको basic information, translation और advance एडने का option मिलता है, तो हम यहाँ पर एक से जादा ad लगाना चाहते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर monetize का option पर click करेंगे, तो जैसे click करेंगे, आपको नीचे scroll down करते वाएंगे, तो आपको यहाँ पर जो ad format दिखाए देगा, display ads, overlay ads, sponsor cards, keybabel, video ads, तो इसके आपको नीचे add break option दिखाए देगा, जहाँ पर एक स second पर शुरू होगा, तो हम यहाँ पर एक से जाद ad लगाना चाहते हैं, तो कैसे लगा सकते हैं, उसके लिए simply आपको यहाँ पर आइकन दिख रहा होगा, उसे आप drag करेंगे, जहाँ पर आप लगाना चाहते हैं, जैसे कि माल लीजे मैं आपको यहाँ पर नीचे timing शो रहे कितने timing पर add स्टार्ट हो जाएगी, आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर 3-3 second हो चुके, तो उस पर आगर add लगाना चाहते हैं, आपको यहाँ पर insert add पर click करेंगे, और फिर से आप यहाँ इसे drag करके आगे ले जाएंगे, जहाँ पर आप लगाना चाहते हैं, माल लीजे मै यहाँ पर फिर से insert add पर click करके add लगा दें, तो आप यहाँ पर देख लेते हैं हमारे जो इस video में कितने add लग चुके हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह लगब वीडियो देख रहाई मिन दिख लिए होगी, तो यहाँ पर जो ताइमिन दिख रहे हैं, ऊपकी ज ज्यादा ऐड लगा सकते हैं सेफ चेंजर पर क्लिक करना हो ताकि जो सैटिंग है वो सेव हो जाए तो दोस्तों इस तरह बहुत ही असानी से आप एक वीडियो में एक सेदा एड लगा सकते हैं तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो बहुत ही पसंद आयोगी अ और कमेंट कीजिए और आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन बंदे मातरम